हेलो एवरीवन, आज हम बनाएंगे डोसा, वो भी 10 मिनट में बनकर तैयार हो जाता है, बिना चावल दाल भिंगाए, बिना किसी टेंशन के, वो भी आटे से, बिल्कुल इंस्टेंट तरीके से। तो चलिए देखते हैं कि कैसे बनाते हैं हम atta dosa. आटा का डोसा बनाने के लिए सबसे पहले मैं यहाँ पे ले रही हूँ 1 कप गेहूं का आटा। यहाँ पे मैं डाल रही हूँ 1/4 कप सूजी, साथ में मैं डाल रही हूँ 1/4 कप बेसन, 1/4 कप मैं यहाँ पे दही डाल रही हूँ। मेजरमेंट आप ध्यान में रखिएगा। मैंने दही, सूजी और बेसन का मेजरमेंट सेम लिया है, तो मेजरमेंट आप ध्यान में ही रखकर सब कुछ ऐड कीजिएगा। और चलिए थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर और इसका हम एक स्मूथ सा घोल तैयार कर लेते हैं, बैटर तैयार कर लेते हैं। इसमें किसी तरह का लम्स नहीं रहना चाहिए, तो आप इसे विस्कर की हेल्प से अच्छे से फेंटते हुए मिला लें ताकि इसमें कोई लम्स ना रहे। और धीरे-धीरे आप इसमें पानी ऐड करें, एक ही बार पानी ऐड नहीं ऐड करना है आपको इसमें। तो चलिए मैंने इस तरह से इसे मिला करके तैयार कर लिया है और इसे ढककर अब हम 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देते हैं। तब तक हम अपना स्टफिंग बना लेते हैं आलू का मसाला। तो मैंने गैस पर रखा कढ़ाई और उसमें मैं डाल दे रही हूँ 1 चम्मच ऑयल। ऑयल गर्म हो जाने देते हैं। फिर मैं इसमें डाल दे रही हूँ 1 चम्मच सरसों, 1 चम्मच जीरा और साथ में मैं डाल दे रही हूँ यहाँ पे मूंगफली। तो मैंने यहाँ पे कच्चा मूंगफली लिया है, आप अगर भुना हुआ मूंगफली लेते हैं तो आप इसे बाद में भी डाल सकते हैं। तो चलिए हम इसे थोड़ा सा भून लेते हैं ताकि मूंगफली हमारी अच्छे से भुन जाए। और फिर मैं इसमें डाल दे रही हूँ एक बारीक कटा हुआ हरी मिर्च और अदरक मैंने डाला है यहाँ पे ग्रेट करके 1 चम्मच, साथ में 6 से 7 कड़ी पत्ता, और इसे भी मिक्स कर लेते हैं। आप यहाँ पे लहसुन और प्याज का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बट मैं नहीं कर रही हूँ। तो चलिए अब मैं यहाँ पे डाल दे रही हूँ आधा चम्मच हल्दी, ताकि जो हमारा चोखा है उसका कलर भी अच्छा सा आ जाए। चलिए इसे मिक्स कर देते हैं। और अब मैं यहाँ पे डाल दे रही हूँ उबला हुआ आलू। तो आलू को हम इस तरह से हाथों से तोड़ करके डालेंगे, बिल्कुल हमें यहाँ पे मैश नहीं करना है, हल्का हल्का इसमें हमें आलू का चंक्स मिलना चाहिए, तभी जो हमारी है आलू वाला मसाला बहुत ही टेस्टी बनेगा। थोड़ा सा मैंने स्वाद के अनुसार नमक डाला है और चलिए अब इसे मिक्स कर लेते हैं। और इस तरीके से इसे हम मिक्स कर लेंगे। तो लीजिए हमारा आलू का मसाला बनकर तैयार हो गया है। अब मैं यहाँ पे डाल दे रही हूँ बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता और इसे अब हम साइड करते हैं। और चलिए हम देख लेते हैं हमारा बैटर कि सही तैयार हुआ है कि नहीं। तो चलिए मैं इसे भी एक बार अच्छे से मिला ले रही हूँ और ये अभी काफ़ी ज़्यादा थिक लग रहा है, तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी। तो उससे पहले मैं यहाँ पे 1 चम्मच नमक डाल दे रही हूँ और थोड़ा सा पानी डालकर इसो, इसे हम थोड़ा सा और पतला घोल बनाएंगे क्योंकि ये थोड़ा थिक हो गया है। तो लीजिए ये तैयार हो गया है। अब मैं इसमें डाल दे रही हूँ आधा चम्मच इनो फ्रूट सॉल्ट। थोड़ा सा पानी डाल दे ताकि जो हमारा इनो है वो एक्टिव हो जाए। और इसे हम एक ही डायरेक्शन में अच्छे से मिक्स कर लेंगे, बिल्कुल इस तरीके से।
तो चलिए, ये तैयार हो गया है। इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, बिल्कुल इसी तरीके से होना चाहिए। और चलिए, अब हम इसे फटाफट से बना लेते हैं। तो मैंने गैस पर तवा रख दिया है। थोड़ा सा ऑयल हम इसके ऊपर ग्रीस कर लेंगे। और फिर हमें पानी डालकर और सारे ऑयल को अच्छे से कपड़े से पोंछ देना है। तो आप साफ़ कपड़ा ले लें या फिर आप टिश्यू पेपर की हेल्प से कर सकते हैं। तो चलिए मैंने तवे को पोंछ दिया है। अब हम इसमें से एक चमचा बैटर उठाएँगे और इस तरह से बीच में डालते हुए और इसे हम इस तरह से राउंड शेप में फैलाते जाएँगे। और अब जितनी बार डोसा का बैटर डालें, उतनी बार आप तवा को थोड़ा सा नॉर्मल टेम्परेचर में कर लें, थोड़ा सा पानी डालकर अच्छे से पोंछ लें, तभी आप उसमें बैटर डालें, वरना ये चिपक जाएगा, अच्छे से उचड़ेगा नहीं हमारा ये डोसा। तो चलिए थोड़ा सा मैंने साइड से और ऊपर में तेल लगा दिया है और इसे अब हम पकने देते हैं। और थोड़ी देर ये ऊपर का तह इसका पक जाने के बाद इसे हम चारों तरफ़ से अच्छे से घुमाते हुए सेक लेंगे। तो देखिए ये ऊपर से बहुत ही अच्छे से सिक गया है। अब इसके ऊपर मैं रख दे रही हूँ स्टफिंग। तो मैं यहाँ पे दो चम्मच के करीब डाल दे रही हूँ आलू का मसाला जो हमने बनाया था और इस तरीके से हम इसे फोल्ड करेंगे। तो जो हमारा चावल का डोसा होता है उससे ये हल्का मोटा बनता है, उतना पतला हमारा ये डोसा नहीं बनेगा। तो चलिए मैं इसे निकाल ले रही हूँ प्लेट में और इसी तरीके से हम दूसरा डोसा भी बनाकर तैयार करेंगे। थोड़ा सा पहले पानी डालकर और इसका टेम्परेचर लो कर लें और फिर हमें इस तरह से बैटर डालना है और इसे कलछी की हेल्प से इस तरह से घुमाते हुए हमें अच्छे से शेप दे देना है। और फिर इसके साइड में हमें देना है ऑयल। थोड़ा सा हम ऊपर में भी ऑयल डाल देंगे और इसे अच्छे से पकने के बाद हम इसके ऊपर रखेंगे आलू का मसाला और इसे हम दोनों तरफ़ से इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे। आप इसे बिना आलू के मसाले के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। तो लीजिए, मैंने दूसरा डोसा भी बनाकर तैयार कर लिया है और डोसे को मैंने सर्व किया है नारियल और बादाम की चटनी के साथ। आप सांभर के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो लीजिए, हमारा masala dosa बनकर तैयार हो गया है और ये बहुत ही टेस्टी बना है। और अगर आज की वीडियो आपको यूजफुल लगे, वीडियो को लाइक कीजिएगा, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूँ तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो चलिए मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के साथ, नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टाटा, बाय बाय।